हेलो फ्रेंट्स डू सब्सक्राइब एंड क्लिक ऑन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेल्कम फ्रेंट्स अलफ दिन पर एक्सल टिप्स में आज हम बात करेंगे डिफरेंट सीट्स के डेटा को एक ही वर्क सीट पे किस तरीके से हम लाएंगे क्योंकि ऑफिस वगयरे में अगर हमने अलग-अलग सीट्स बनाई है एक्सल पे और हम चाहते हैं कि वो सारी सीट्स एक ही वर्क सीट्स में हम एड करा लें उन्हें अलग-अलग ना खोलना पड़े तो वही आज की क्लास के टॉपिक में हम देखने वाले हैं तो आईए एक एक एक्जामपल के रूप में देख लेते हैं यहां पर डेक्स्टॉप पे मैंने कुछ फाइल्स क्रियेट की हुई हैं जिसे आ आप देख पाएंगे व्यू के अंदर स्विच विंडो के अंदर आप देख पारे हैं मार्च, फर्वरी और जन्वरी यह तीनों सीट्स के डाटा हमें प्रॉपरली यहां पर दिखाई दे रहें आप जैसे ही किसी भी सीट्स पर क्लिक करेंगे वो सीट्स यहां पर खुल क आजाएगी अब हमें करना क्या है हमें कंट्रोल एन से एक न्यू सीट लेनी है और इसे आप किसी भी नाम से सेव कर सकते हैं इसे मैं अपने कंप्यूटर में माई सीट के नाम से सेव कर देता हूं और इसके अंदर वो तीनों सीट्स लेके आना चाहता हूं जो कि जन्वरी फरवरी और मार्च की है आप दो तरीके से कॉपी कर सकते हैं या तो वहां से हटा दीजिए और डारेक्ट इस सीट में लियाईए या दोनों जगे आप कॉपी कर लीजिए यानि कि मूव और कॉपी आप सबसे पहले क्या करेंगे पहले जनवरी सीट पर जाएंगे आपको दिख पा रहा होगा है जनवरी सीट का डाटा है अगर आप चाहते हैं कि सीट यहां से गायब हो जाए और उस सीट पर कॉपी हो जाए तो वो आप कर सकते है लेकिन यहां पर एक सीट का होना जरूरी है क्योंकि multiple sheets अगर होंगी तभी वो यहां से move हो पाईगी लेकिन आप चाहते हैं कि simple सिर्फ copy हो जाए तो आपको करना क्या है format के अंदर जाना है format के अंदर आपको मिलेगा move और copy sheets move और copy sheets में आप यहां से किस file में उसे ले जाना चाहते हैं तो हमें ले जाना है my sheet के अंदर और my sheet में आप sheet 1 की जगे उसे चाहते हैं ok कर दीजिए नीचे की तरफ आप देख पाएंगे create a copy इसको check कर दीजिए और check करने के बाद जैसे ही आप ok करेंगे आप देखेंगे कि आपकी my sheet में January records की sheets नीचे की तरफ add हो चुकी है अब आपको करना गया है फिर से switch window पे जाना है और जाना है फरवरी वाली sheets पर फिर से आपको home tap पे जाना है फिर से आपको जाना है format के अंदर move और copy sheet उपर से आपको selection ले लेना है फिर से my sheet का जिसमें आप sheets को ले जाना चाहते हैं और sheet 1 की जगे हम उसे चाहते हैं create a copy पे click करते हुए आप ok press कर दिजिए आप देखेंगे January और February अब दो sheets यहाँ पर आ चुकी है साथ ही साथ हमें तीसरी sheets पर चाहिए तो हम फिर से switch window पर अपनी final sheets पर चले जाएंगे March पर home के अंदर हमें फिर से करना होगा यहाँ पर move और copy sheet और finally my sheet के अंदर मुझे sheet 1 की जगे वो एक copy चाहिए तो की करते ही हमारे प्यास यहाँ पर पूरी final हमारी sheets आ चुकी है January, February और March Ctrl S से हम इसे save कर देंगे और सारी sheets जितनी भी हमारी हैं वो अब हमारी work sheet पर copy हो चुकी है तो यह एक छोटा सा वीडियो था Excel tips पर Hopefully आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आने पर आप लाइक कर सकते हैं अपने friends के साथ वीडियो को share कर सकते हैं जिनसे उनको भी move और copy sheets के बारे में knowledge हो जाएं अभी मैं आपको एक बार move sheets करके बता देता हूँ क्योंकि मैंने copy sheet तो अभी आपको बता दिया है suppose यहाँ पर मेरी जो march की sheet है मैंने यहाँ पर एक नई sheet ले ली है अब मैं चाहता हूँ कि यह जो march की sheets है इसमें से यह वाली sheet यहाँ से गाइब हो जाए तो आपको करना क्या है आपको कहां लेकि जाना है इसे आपको format के अंदर move और copy sheet पर मैंने यहाँ पर इसे फरवरी के अंदर ला दिया है move to the end और मैंने अब create copy पर नहीं किलिक करा इसका मतलब जब मैं ok किलिक करूंगा तो फरवरी के साथ march तो आ चुका है लेकिन view के अंदर अगर हम switch window से जाएं march पर तो आप देखेंगे यहाँ से अब वो sheet हट चुकी है तो यह था हमारा copy और move sheet का एक छोटा सा topic Thank you for watching Bye Bye झाल